हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। आपने देखा होगा कोई भी काम आप स्टार्ट करवाओ, अगर आप घर पे बिल्डिंग का काम स्टार्ट करवाते हो, कंस्ट्रक्शन का काम स्टार्ट करवाते हो, कई बार ऐसा होता है कि आपने किसी को कॉन्ट्रैक्ट दिया, किसी को ठेके पे काम दिया, या आपने कुछ वर्कर्स रखे काम पे और कुछ दिन उन्होंने काम किया, फिर काम छोड़ के चले गए, फिर आपने नए वर्कर्स को ढूंढा, नए लोग लगाए, वहाँ भी यही कहानी रही। ये आना जाना, काम में भागना जोड़ना, ये चलता रहता है। और आज हम ऐसे ही क्वेश्चंस करने वाले हैं जहाँ पे कि कुछ लोग काम कर रहे हैं, कोई काम छोड़ के चला जाता है या काम छोड़ के कंप्लीशन से कुछ दिन पहले चला जाता है, वगैरह वगैरह। तो टाइप ऑफ क्वेश्चंस, जितने भी टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं वो सारे टाइप्स हम कवर अप करेंगे। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं आज का। डायरेक्टली क्वेश्चंस पे ही मूव ऑन करते हैं, बेसिक तो समझ ही रहे हैं हम, जान ही रहे हैं। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, जो कि SSC CGL प्री 2023 में भी आया है, Pratima and Diksha can complete typing work separately in 10 hours and 15 hours respectively. After typing for 4 hours alone, Pratima leaves the work. Pratima और दीक्षा एक टाइपिंग के कार्य को क्रमशः 10 घंटे और 15 घंटे में पूरा कर सकती हैं। 4 घंटे अकेले टाइप करने के बाद में प्रतिमा काम को छोड़ देती है। दीक्षा बचा हुआ जो टाइपिंग का काम है कितने घंटों में पूरा करेगी? तो ये तो ईजी क्वेश्चन है, स्टार्ट बिल्कुल बेसिक से करेंगे और फिर अच्छे क्वेश्चंस पे जाएंगे। अब यहाँ पे क्या हमें समझ में आ रहा है कि प्रतिमा अकेले काम करती है 4 घंटे और फिर काम को छोड़ देती है। 10 घंटे में अगर प्रतिमा काम को पूरा कर लेती है तो 4 घंटे में कितना काम करेगी प्रतिमा? 40% या 2/5 वर्क करेगी, यानी कि 3/5 वर्क रिमेनिंग होगा हमारा। और ये वर्क करना है दीक्षा को। और दीक्षा 15 घंटे में अगर पूरा काम करती है तो टाइम टेकन बाय दीक्षा कितना होगा? 15 घंटे में पूरा करती है, करना है 3/5, तो 15 गुणे 3/5, पाँच तिया पंद्रह, यानी कि 3 इंटू थ्री नाइन आवर्स में वर्क कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल हमसे कह रहा है ए एक काम को 20 दिनों में पूरा कर सकता है और बी उसी काम को 15 दिनों में पूरा कर सकता है। बी ने 9 दिन तक काम किया और फिर उसके बाद में अपना काम छोड़ दिया, जॉब छोड़ दी, ठीक है। और शेष काम को ए अकेले कितने दिनों में पूरा करेगा? सेम कहानी है। बी अगर 15 दिनों में वर्क कंप्लीट करता है और 9 दिन तक बी ने काम किया है तो 9 दिनों में कितना काम किया होगा? नौ बटे पंद्रह, नाइन बाई फिफ्टीन, यानी कि तीन बटे पाँच वर्क किया है बी ने। और अगर तीन बटे पाँच वर्क किया है तो दो बटे पाँच वर्क रिमेनिंग है और ये वर्क करेगा ए। तो टाइम टेकन बाई ए कितना होगा? 20 दिनों में पूरा करता है तो 20 गुणे दो बटे पाँच, पाँच चौको बीस, चार दूना एट डेज में वर्क कंप्लीट हो जाएगा बचा हुआ। क्लियर है? आसान सवाल। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ए एक काम को 25 दिनों में पूरा कर सकता है जबकि बी उसी काम को 30 दिनों में पूरा कर सकता है। ए कर सकता है 25 दिनों में बी कर सकता है तीस दिनों में। और वे ए से शुरू करके वैकल्पिक आधार पे यानी अल्टरनेट डेज पे, अल्टरनेट बेसिस पे काम करना शुरू करते हैं। और ए और बी दोनों पाँच दिनों के लिए इस पैटर्न का पालन करते हैं, इस पैटर्न को फॉलो करते हैं। यानी पाँच दिनों तक तो अल्टरनेट काम करते हैं, लेकिन इसके बाद में ये कहता है भाई अब हमसे ना हो पाएगा, तो ए तो काम छोड़ देता है। क्वेश्चन ये पूछ रहा है बी बचा हुआ काम कितने दिनों में पूरा करेगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो वर्क मान लेते हैं अपना, पच्चीस और तीस का एलसीएम कितना आएगा, वन फिफ्टी, एक सौ पचास। और यहाँ से ए और बी की एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। ए की एफिशिएंसी आएगी पच्चीस गुणे छः, यानी कि छः एफिशिएंसी आएगी ए की, और बी की एफिशिएंसी आ जाएगी पाँच। अब पहले पाँच दिन क्या होता है, फर्स्ट फाइव डेज में पहले दिन ए काम करता है, फिर बी करता है, फिर ए करता है, फिर बी करता है, फिर ए करता है। यानी कि तीन दिन तो ए ने काम किया है, ए एक दिन में काम कर रहा है छः, बी एक दिन में काम कर रहा है पाँच, छः, पाँच, छः, यानी कि कुल वर्क कितना हो गया, ए ने तीन दिन काम किया है तो छः इंटू तीन अट्ठारह काम तो ए ने कर लिया, और बी ने फिर पाँच काम किया है दो दिन, यानी कि दस, total twenty eight units work हो गया है पाँच दिनों में। बचा हुआ काम करना है बी को, यानी कि काम बचा कितना है one fifty minus twenty eight, one twenty two units, इतना वर्क रिमेनिंग है। टाइम लगेगा बी को, एफिशिएंसी है बी की पाँच, तो एक सौ बाईस बटे पाँच यानी कि चौबीस सही दो बटे पाँच। क्लियर है, कहीं कोई समस्या? अगला सवाल करते हैं। हर एक क्वेश्चन में पॉज करके खुद से ज़रूर अटेम्प्ट करना है पहले, उसके बाद में ही सॉल्यूशन देखना है, तभी बेस्ट एडवांटेज होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Raja and Rocky together can complete painting work in five days. Raja और रॉकी मिलके पेंटिंग का काम पाँच दिनों में पूरा कर सकते हैं। वे दोनों मिलके पेंटिंग का काम करना शुरू करते हैं, लेकिन होता क्या है, होता वही है जो होना होता है कि दो दिन बाद रॉकी बीमार पड़ जाता है और काम को छोड़ देता है। दो दिन दोनों साथ में काम करते हैं, इसके बाद में राजा अकेले काम करता है और चार दिनों में काम को पूरा करता है। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि रॉकी अकेले कितने दिनों में काम को पूरा कर सकता है। पाँच दिनों में दोनों मिलकर करते, यानी कि हमारा अगर हम एक तरह से देखें तो जो काम पाँच दिन अगर दोनों मिलकर करते, तो अगर राजा काम कर रहा है, राजा की एफिशिएंसी आर वन है या आर ए लिख देते हैं राजा और रॉकी के लिए आर वाई, तो अगर पाँच दिन दोनों मिलकर काम करते तो हमारा वर्क कंप्लीट हो जाता। यहाँ पे आर ए एफिशिएंसी है राजा की और आर वाई है रॉकी की। लेकिन होता क्या है, दोनों मिलकर शुरू करते हैं तो दो दिन तो दोनों काम करते हैं, लेकिन इसके बाद में रॉकी बीमार पड़ जाता है तो बचा हुआ काम राजा चार दिनों में पूरा करता है। तो ये हमारी इक्वेशन बन गई पूरी, इजंट इट सो? या एक तरह से हम डायरेक्टली लिख सकते थे कि तीन दिन का जो काम दोनों लोग मिलकर करते हैं वो काम चार दिनों में राजा अकेले करता है। तीन दिनों में जो काम राजा और रॉकी मिलकर करते हैं, क्योंकि दो दिन का काम तो दोनों ने किया ही किया, इजंट इट सो, तो वो काम अकेले राजा करता है।
अगर ऐसा है कि राजा और रॉकी मिलके जितना काम तीन दिनों में कर रहे हैं, राजा उस काम को चार दिनों में कर रहा है, यानी कि टाइम का रेशियो अगर तीन इस टू चार है, थ्री इस टू फोर है, यानी कि एफिशिएंसी का रेशियो क्या होगा, ठीक उल्टा होगा, चार इस टू थ्री होगा। यहाँ से हमें रॉकी की एफिशिएंसी मिल जाती है वन यूनिट, ये रॉकी की एफिशिएंसी है, और वर्क हमारा कितना होगा, वर्क हो जाएगा थ्री इंटू फोर, अरे एक सेकंड, वर्क हो जाएगा कितना, वर्क के लिए भी देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर रॉकी की एफिशिएंसी वन है और दोनों की एफिशिएंसी मिला के चार है, पाँच दिनों में काम पूरा करते हैं, तो वर्क तो हमारा है ट्वेंटी, भाई टोटल एफिशिएंसी फोर है, राजा और रॉकी की मिला के पाँच दिन में काम कर रहे हैं तो ट्वेंटी यूनिट्स टोटल है वर्क हमारा, और राजा रॉकी की एफिशिएंसी है वन, यानी कि टाइम लगेगा twenty by one, twenty days. Clear? Okay, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला सवाल कह रहा है ए और बी एक काम को क्रमशः पाँच दिन और दस दिन में कर सकते हैं। ए और बी एक काम को क्रमशः पाँच दिन और दस दिन में कर सकते हैं। एक साथ काम करना उन्होंने शुरू किया, लेकिन ए ने कुछ दिनों के बाद काम को छोड़ दिया और बी ने बचा हुआ काम आठ दिनों में पूरा कर लिया। बी ने बचा हुआ काम आठ दिनों में पूरा कर लिया, तो ए कितने दिन बाद चला गया होगा? ठीक है, देखो जो ऑप्शंस दिए हैं इस क्वेश्चन में उसके हिसाब से तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आसान है, क्योंकि हमें पता है कि बी अकेले बी अकेले दस दिनों में काम कर सकता था और बी ने बचा हुआ काम आठ दिनों में किया है, यानी अगर ए ने कुछ भी काम नहीं किया होता तब भी बी ने आठ दिनों में तो बचा हुआ काम किया है, यानी कि शुरुआत का जो काम हो दोनों ने साथ में किया था वो बी अकेले भी दो दिन में कर लेता, इजंट it so? बी अकेले भी उतना काम दो दिन में कर लेता, यानी कि जो हमारा आंसर है वो दो दिन से कम होना चाहिए। तो आंसर बी सी डी तो हो ही नहीं सकते, आंसर तो ऑब्वियसली हमारा ऑप्शन ए होगा। क्या ये बात समझ में आती है? क्या ये बात क्लियर होती है? ठीक है, तो बी ने हमारा बचा हुआ काम आठ दिनों में किया है, यानी कि वर्क जो रिमेनिंग है, जो वर्क स्टार्ट में हुआ था, जो दोनों ने साथ में किया था, वो बराबर है two days work of B. और हमें पता है कि ए काम को कर रहा है पाँच दिनों में, बी कर रहा है दस दिनों में, तो अगर टाइम लग रहा है फाइव इस टू टेन यानी वन इस टू टू, टाइम का रेशियो वन इस टू टू है, तो एफिशिएंसी का रेशियो आ जाएगा टू इस टू वन, यानी कि बी की एफिशिएंसी वन है, ए की एफिशिएंसी टू है, तो time taken by both of them in completing two days work of B, दो दिन में बी करेगा टू इंटू वन काम, और दोनों जब मिलकर करेंगे तो टू प्लस वन से डिवाइड हो जाएगा, एफिशिएंसी होगी वन की बजाय थ्री हो जाएगी, यानी कि टू बाई थ्री डेज में वर्क कंप्लीट कर लेंगे। क्या ये बात समझ में आती है? बट क्योंकि ऑप्शंस ऐसे दिए थे इस क्वेश्चन में, हमें इतना करने की जरूरत नहीं थी, स्ट्रेट अवे आंसर आया था, अदरवाइज ऐसे सॉल्व करके हम निकाल ही सकते हैं। अगला सवाल करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ए और बी मिलकर किसी काम को 24 घंटों में पूरा कर सकते हैं। ए और बी दोनों काम को शुरू तो करते हैं, लेकिन आठ घंटों के बाद में ए काम को छोड़ देता है। तो बी को बचा हुआ जो काम है उसको पूरा करने में 48 आवर्स लगते हैं। तो ए अकेले कितने घंटों में काम पूरा कर सकता है? वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करने का ज़रूर ट्राई कीजिए पहले। A and B together can complete work in 24 hours. तो वर्क है हमारा कितना? 24 फोर इंटू ए प्लस बी। दोनों ए और बी ने काम स्टार्ट किया, लेकिन आठ घंटे के बाद में ए ने काम को छोड़ दिया, यानी कि आठ घंटे तक तो दोनों साथ में काम किया ही किया है। बचा कितना काम है? ठीक है, ये तो डन हो गया। रिमेनिंग वर्क है हमारा 16 आवर्स का ए और बी का, 16 घंटे का ए और बी का काम, और इसी काम को बी ने किया है 48 आवर्स में। ठीक है, अब अगर आप इन दोनों कामों को कंपेयर कराओ, तुलना करो इनकी, तो क्या आपको समझ में आएगा? देखो बी ने अपना 16 घंटे का काम तो किया ही किया है, इसके अलावा 32 घंटे और काम किया है बी ने। वो 32 घंटे काम क्यों किया है बी ने? बी ने इसलिए 32 घंटे काम किया है क्योंकि ए ने अपना 16 घंटे का काम नहीं किया जो बी को करना पड़ा। तो एक तरह से जितना काम 16 घंटे में ए करता है वही काम 32 घंटे में बी करता है। जितना काम 16 घंटे में ए करता है वही काम 32 घंटे में बी करता है। तो ए और बी का कार्यक्षमता का एफिशिएंसी का रेशियो क्या आ जाएगा? ए बटे बी हो जाएगा बत्तीस बटे सोलह, यानी कि दो बटे एक। तो ए की एफिशिएंसी आ गई टू और बी की एफिशिएंसी आ गई वन। क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है ए अकेले कितने घंटे में काम पूरा करता है, तो वर्क हमारा क्या आ जाएगा twenty four into A plus B, यानी कि वर्क हो जाएगा चौबीस गुणे दो प्लस एक, और ए की एफिशिएंसी है टू, तो डिवाइडेड बाई टू से हमें टाइम की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, यानी कि work by time, work by efficiency से हमें टाइम की वैल्यू मिल जाएगी। तो ए को कितना टाइम लगेगा? बारह तिया थर्टी सिक्स आवर्स। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, क्लियर है? ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल हमसे कह रहा है ए और बी साथ में मिलकर किसी टास्क को चालीस दिनों में कर सकते थे, तो यहाँ से वर्क हमारा हमें मिल गया forty into A plus B. काम उन्होंने किया है तीस दिन तक साथ में, यानी कि बचा कितना काम? रिमेनिंग वर्क हमारा बचा है दस दिन का, यानी दस दिन में ए और बी मिलकर जो काम करते, और ए ने वो काम बाईस दिनों में किया है। यानी अगर हम कंपेयर करें तो ए ने अपना दस दिन का काम तो किया ही किया है, जो बी का दस दिन का काम था वो ए ने बारह दिनों में किया है। ठीक है, अब देखो जब आप प्रॉपरली इस बात को समझ जाओगे तो इसके बाद में आपको डायरेक्टली ये लाइन लिखनी है, ये क्वेश्चन लिखनी है, ऊपर की कहानी लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऊपर की कहानी ऑलरेडी क्वेश्चन में लिखी हुई है। क्वेश्चन ये कह रहा है चालीस दिनों में दोनों मिलकर काम कर लेते, तीस दिन दोनों ने मिलकर काम किया है, यानी दस दिन का काम दोनों का बचा है और बाईस दिनों में ए ने अकेले पूरा किया है। तो दस दिनों में ए ने अपना काम किया है और बारह दिनों में बी का दस दिन का काम किया है, यानी कि ये इक्वेशन हमें स्ट्रेट अवे मिल जाएगी कि 10 दिन का बी का काम 12 दिन का ए के काम के बराबर है। क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? क्योंकि जैसे ही ये बात आपको समझ में आ जाती है तो ए और बी की एफिशिएंसी का हमें अनुपात मिल जाता है, जो कि हो जाता है दस बटे बारह, यानी कि पाँच बटे छः। ए की एफिशिएंसी आ जाती है पाँच और बी की आ जाती है छः। क्वेश्चन कह रहा है ए अकेले कितने दिनों में काम पूरा करता है? वर्क हमारा है फोर्टी इंटू ए की एफिशिएंसी पाँच प्लस बी की एफिशिएंसी छः, और हमें पता कर लगाना है कि ए अकेले कितने दिन में काम करेगा, इसलिए पाँच से हम इसको डिवाइड कर देंगे। वन अट्ठी चालीस, आठ इंटू ग्यारह, यानी कि एटी एट डेज में ए अकेले काम को कंप्लीट कर लेगा। क्लियर है? ठीक है। दूसरी बात यह है, ऑप्शन ए और बी का तो वैसे भी कोई सेंस नहीं था, क्योंकि जब ए और बी मिलकर चालीस दिनों में काम कर रहे हैं तो ऑप्शन ए या बी तो आंसर हो भी नहीं सकते थे। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। ए बी और सी मिलके किसी काम को, ए बी और सी अकेले किसी काम को छत्तीस, चालीस और अड़तालीस दिनों में करते हैं। सभी ने मिलकर काम को शुरू किया, ए ने नौ दिनों के बाद काम को छोड़ दिया और ए के काम छोड़ने के अगले दिन बी भी काम को छोड़ देता है, तो बचा हुआ काम सी अकेले कितने दिनों में पूरा करेगा? पॉज करके अटेम्प्ट कीजिए। क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का लैंग्वेज जो है बड़ा आसान बात है, ठीक है, जिसको थोड़ा सा अगर हम समय अपना ख़राब करना होगा तो फिर प्रॉपरली लिख के, बहुत सारी चीज़ें लिख के फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। लेकिन कभी-कभी ऐसी वैल्यूज़ होती हैं क्वेश्चन में कि आपको बाय डिफॉल्ट वो बहुत आसानी से क्वेश्चन हो जाने वाला है। जैसे इस क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे ए छत्तीस दिनों में अपना काम कंप्लीट करता है अगर अकेले काम करेगा तो, बी चालीस दिनों में वर्क कंप्लीट करता है और सी अड़तालीस दिनों में वर्क कंप्लीट करता है। ए ने कितने दिन काम किया है? नाइन डेज तक वर्क किया है ए ने, यानी कि नौ दिन में कितना काम किया होगा? वन बाई फोर या फिर पच्चीस परसेंट काम किया है। ठीक इसी तरह से ए के काम छोड़ने के अगले दिन बी काम छोड़ देता है, यानी कि बी ने काम किया है दस दिन और बी जब चालीस दिनों में पूरा काम कर रहा है तो दस दिनों में कितना करेगा? एक बटे चार, यानी कि बी ने भी पच्चीस परसेंट काम ही किया है, इजंट इट सो? तो सी को बचा हुआ पचास परसेंट काम करना है, कर तो वो भी शुरुआत से रहा था, लेकिन सी को फिफ्टी परसेंट काम करना है और सी अगर अड़तालीस दिनों में पूरा काम कर रहा है फिफ्टी परसेंट काम करेगा, अड़तालीस बटे दो यानी कि चौबीस दिनों में। क्वेश्चन हमसे क्या पूछा है? बचा हुआ काम सी अकेले कितने दिनों में पूरा करेगा? बचा हुआ काम, इजंट इट सो? यानी कि शुरुआत में कितने दिन हमारे बीत चुके हैं? दस दिन तो बीत चुके हैं। ट्वेंटी फोर डेज में से दस दिन घटाने पड़ेंगे क्योंकि दस दिन बाद बी ने काम छोड़ा है, यानी कि बचा हुआ काम चौदह दिनों में कंप्लीट करेगा सी। तो क्वेश्चन जो लास्ट में पूछ रहा है वो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन में ऑप्शन 24 भी दिया होता तो 24 मार्क नहीं करना है, क्योंकि क्वेश्चन पूछा है शेष कार्य को अकेले सी कितने दिनों में पूरा करेगा। क्वेश्चन ये पूछता कि सी ने कुल कितने दिन काम किया होगा तो हमारा आंसर 24 डेज होता।
ठीक है, या काम कितने दिनों में कंप्लीट होता, कंप्लीट हुआ टोटल काम, तो भी हमारा आंसर 24 डेज होता। लेकिन अगर क्वेश्चन हमसे ये पूछता कि बचा हुआ काम कितने दिनों में कंप्लीट हुआ या सी ने बचा हुआ काम कितने दिनों में कंप्लीट किया, तो हमारा आंसर 14 दिन होगा। तो क्वेश्चन की जो लास्ट लाइन है, जो लास्ट लाइन पूछ रही है, जो लैंग्वेज है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है सारा प्रोसेस करने के बाद में। ऑप्शन बी हमारा इस केस में आंसर हो जाएगा। क्या इस बात को आप अप्रिशिएट कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो? अगर सेशन में मज़ा आ रहा है, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो सेशन को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, और अपने फ्रेंड से भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, वो भी चीज़ों को समझ सकें। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल कह रहा है ए, बी और सी एक काम को 30, 48 और 60 दिनों में पूरा कर सकते हैं। सभी ने मिलकर काम को शुरू किया। ए 9 दिनों के बाद काम को छोड़ देता है, तो ए के काम छोड़ने के 3 दिन बाद बी भी काम को छोड़ देता है, तो बचा हुआ काम सी अकेले कितने दिनों में पूरा करेगा? ए ने 9 डेज वर्क किया है, टोटल 30 डेज में ए काम कंप्लीट करता है, यानी कि नाइन बाई थर्टी वर्क किया होगा, नाइन बाई थर्टी यानी कि थ्री बाई टेन, यानी कि 30% वर्क ए ने किया है। ठीक इसी तरह से बी ने कितने दिन बाद काम छोड़ा है? ए के काम छोड़ने के 3 दिन बाद, यानी कि 9 प्लस 3, बी ने 12 दिन काम किया है। वो 12 दिनों में करेगा, बारह बटे अड़तालीस यानी कि एक बटे चार, यानी कि 25%, इजंट इट सो? ए ने किया <coughs> 30%, बी ने किया 25%, दोनों ने मिलकर किया है 55% वर्क। बचा कितना है सी के लिए? 45% वर्क, ठीक है, 45% वर्क बचा है। और 45% वर्क करने में सी को कितना टाइम लगेगा? टोटल 60 दिनों में करता है, 60 इंटू पैंतालीस परसेंट यानी कि नौ बटे बीस, बीस तिया साठ, तीन इंटू नौ, ट्वेंटी सेवन डेज। लेकिन यहाँ पे भी ये चीज़ ध्यान रखनी है, 27 डेज टोटल है। क्वेश्चन पूछ रहा है शेष कार्य को सी अकेले कितने दिनों में पूरा करेगा, तो 27 में से हमें क्या घटाना पड़ेगा? <coughs> 12 दिन तक तो बी भी था साथ में, 27 माइनस 12, क्योंकि 15 दिन सी ने अकेले काम किया है, यही 15 डेज आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। क्लियर होती है बात? ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला टाइप के क्वेश्चंस को देखते हैं। अगला सवाल हमसे कह रहा है A alone can do a work in 14 days. SSC CGL mains 2021 का क्वेश्चन है। ए अकेला किसी कार्य को 14 दिनों में पूरा कर सकता है, बी अकेले उसी कार्य को 28 दिनों में कर सकता है, और सी अकेले उसी कार्य को 56 दिनों में कर सकता है। साथ में उन्होंने काम करना शुरू किया, they started the work together and completed the work such that, और काम इस तरह से पूरा किया B was not working on last two days and A did not work in last three days, यानी कि बी ने आखिरी के दो दिनों में काम नहीं किया और ए ने आखिरी के तीन दिनों में काम नहीं किया। ठीक है, सबसे पहले तो टोटल वर्क निकाल लेते हैं। वर्क आ जाएगा इन सबका एलसीएम यानी कि 56। ए की एफिशिएंसी चार आ जाएगी, बी की एफिशिएंसी दो आ जाएगी, सी की एफिशिएंसी वन आ जाएगी, कोई समस्या नहीं। फिर सवाल हमसे क्या कह रहा है कि शुरू तो काम साथ में किया उन्होंने, लेकिन बी ने फिर आखिरी के दो दिनों में काम नहीं किया और ए ने आखिरी के तीन दिनों में काम नहीं किया। ठीक है, हमें ये तो नहीं पता है टोटल कितने दिन काम हुआ। तो अगर हम यहाँ पे बैठ के फिर प्रॉपरली समझना शुरू करेंगे तो क्या प्रॉब्लम हो जाएगा कि फिर हमको अननोन बहुत सारे मानने पड़ेंगे। माना एक्स दिन में काम पूरा हुआ, ठीक है, फिर बी ने एक्स माइनस टू दिन काम किया, फिर ए ने एक्स माइनस थ्री दिन काम किया, और ये हमारे प्रोसेस को अननेसेसरीली लंबा कर देगा, जबकि इससे आसान तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो हम उस अप्रोच को समझने की कोशिश करते हैं जिससे क्वेश्चन ज़्यादा आसानी से सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, देखो बी आखिरी के तीन दो दिन काम नहीं करता है, ये तो हमें पता है, और ए यानी कि बी ने इन दिनों में काम नहीं किया, दो दिन काम नहीं किया, और ए आखिरी के तीन दिन काम नहीं करता है, सी ने तो पूरे दिन काम किया है। ठीक है, और हमें पता है कि टोटल वर्क कितना हुआ है, 56 यूनिट्स हुआ है। इंस्टेड ऑफ कि बी ने दो दिन काम नहीं किया, हम ये करेंगे कि बी से बोलेंगे कि बी तुम दो दिन और काम कर लो। भाई कितना काम कर लोगे दो दिन में, तो एफिशिएंसी है बी की दो यूनिट, तो दो दिन में कितना काम करेगा बी, करेगा दो दिन में two into two, four unit work. और ए से हम कहेंगे कि ए भाई तुम भी अपना जो काम है ना आखिरी के तीन दिन में तुम भी कर लो, कर लो तुम, ठीक है, क्यों छोड़ के जा रहे हो। तो ए जब आखिरी के तीन दिन काम करेगा, ए की एफिशिएंसी कितनी है, चार यूनिट, यानी कि थ्री इंटू फोर, इतना काम और करेगा। अब हमारा वर्क हो गया fifty six plus four plus twelve, ये वर्क कितना आ गया हमारा सेवेंटी टू। और अभी हमने सबसे काम कराया है पूरे दिन, तो कहीं कोई समस्या नहीं है, सीधे सीधे सबकी एफिशिएंसी ऐड कर देंगे तो A plus B plus C की एफिशिएंसी आ जाएगी सात यूनिट। तो टाइम हमें लगेगा सेवेंटी टू अपॉन सेवन, यही आंसर आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, क्या इस बात को अप्रिशिएट कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो? ओके, फिर एक क्वेश्चन करते हैं इसी पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट पे। क्वेश्चन कह रहा है ए, बी और सी एक काम को अलग अलग क्रमशः सोलह, बत्तीस और अड़तालीस दिनों में कर सकते हैं। ठीक है भाई, सोलह, बत्तीस और अड़तालीस दिनों में कर सकते हैं, सिक्सटीन, थर्टी टू, फोर्टी एट। साथ में काम शुरू हुआ, लेकिन बी ने काम पूरा होने से आठ दिन पहले काम छोड़ दिया और सी ने छह दिन पहले काम छोड़ दिया। तो छोड़ा छाड़ी तो चलती रहेगी। सबसे पहले हम वर्क निकाल लेते हैं, कितना आ जाएगा वर्क हमारा, 96 यूनिट्स। ए की एफिशिएंसी छः आ गई, बी की तीन आ गई और सी की दो आ गई। ठीक है, अब हम क्या कहेंगे कि बी भाई तुम जो आखिरी के आठ दिनों से, आखिरी से आठ दिन पहले जो काम छोड़ रहे हो, तुम पूरे दिन काम कर लो यार, क्यों छोड़ रहे हो?
तो बी से हम काम करवाएंगे पूरे आठ दिन, यानी कि 96 यूनिट्स तो काम होगा ही होगा, प्लस बी आठ दिनों में कितना काम करेगा, आठ या चौबीस, प्लस सी ने छः दिन पहले काम छोड़ा है, सी से भी बोलेंगे कि तुम भी क्यों निराश हो भाई, तुम भी छः दिन और काम करो, जितना पैसा चाहिए उतना मिलेगा। सी कितना काम करेगा, छः दिन में दो यूनिट रोज करेगा, यानी six into two, total work हो गया आठ या चौबीस प्लस बारह छत्तीस प्लस छियानवे, यानी कि one thirty two total work हुआ है। और इनकी एफिशिएंसी मिला के कितनी है, छः तीन नौ दो ग्यारह, यानी कि टाइम लगेगा हमें एक सौ बत्तीस बटे ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, बारह दिन का, ये हमारा आंसर आ जाएगा। क्या ये बात समझ पा रहे हो? तो जब भी आखिरी से कुछ दिन पहले कोई काम छोड़ के जाए तो हम उसको छोड़ के जाने नहीं देंगे, हम उसको पकड़ लेंगे, कहेंगे भैया तुमको अभी और दिन काम करना पड़ेगा, तुम्हारा काम हम वर्क में एक्स्ट्रा जोड़ लेंगे, ठीक है, लेकिन हमारे लिए सवाल आसान हो जाएगा अगर तुम काम करोगे तो, तो उससे हम काम करवाएंगे आखिरी में, ठीक है। अगला सवाल करते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है ए बी और सी एक काम को क्रमशः छत्तीस, चौवन और बहत्तर दिनों में कर सकते हैं। काम शुरू किया, ए ने काम पूरा होने से आठ दिन पहले छोड़ दिया और बी ने काम पूरा होने से बारह दिन पहले छोड़ दिया, तो सी ने कितने दिनों तक काम किया होगा? ठीक है, सी ने कितने दिनों तक काम किया होगा? तो यहाँ पे एलसीएम हमारा आ जाएगा कितना, दो सौ सोलह। ए की एफिशिएंसी आ गई छः यूनिट, बी की आ गई चार यूनिट और सी की आ गई तीन यूनिट। अब ए ने काम छोड़ा है आठ दिन पहले, यानी कि ए से हमें आठ दिन और काम करवाना पड़ेगा। दो सौ सोलह प्लस आठ इंटू छः अड़तालीस काम करेगा ए एक्स्ट्रा, और बी ने छोड़ा है बारह दिन पहले, तो बी से हमको बारह दिन और काम कराना पड़ेगा, और बी बारह दिन में काम करेगा बारह इंटू चार, यानी ये भी अड़तालीस हो गया। दो सौ सोलह प्लस अड़तालीस प्लस अड़तालीस यानी दो सौ सोलह प्लस छियानवे, वर्क हो गया हमारा तीन सौ बारह, और बी सी और ए की एफिशिएंसी मिला के हो गई तेरह। तो टाइम कितना लगेगा, तीन सौ बारह बटे तेरह, तेरह दूनी छब्बीस और तेरह चौको बावन, यानी कि ट्वेंटी फोर डेज हमारा आंसर हो जाएगा। इजी पीजी क्वेश्चन, आसान हो गया हमारे लिए, इजंट इट सो? क्लियर होती है बात ये, अप्रिशिएट कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो इस बात को? ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल कह रहा है ए और बी व्यक्तिगत रूप से एक कार्य को क्रमशः अट्ठारह दिन और तीस दिनों में पूरा कर लेते हैं। अगर अकेले अकेले काम करते तो ए अट्ठारह दिन में काम कर लेता, बी तीस दिन में काम कर लेता, लेकिन साथ में काम शुरू कर रहे हैं वो, ठीक है। साथ ही हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, तो साथ में उन्होंने काम तो शुरू किया, लेकिन फिर ए शाना निकला, ए ने कहा भैया काम पूरा होने से सोलह सही दो बटे तीन दिन पहले काम छोड़ दिया ए ने, और बी ने अकेले ही बाकी काम को पूरा किया। कोई बात नहीं, ए अट्ठारह दिन में काम कर रहा है, बी तीस दिन में काम कर रहा है, वर्क यहाँ पे आ गया हमारा नब्बे, ए की एफिशिएंसी पाँच आ गई और बी की एफिशिएंसी आ गई तीन।
ए ने काम पूरा होने से सोलह सही दो बटे तीन यानी कितना हुआ, सोलह तीन अड़तालीस प्लस दो, पचास बटे तीन दिन पहले काम छोड़ दिया है। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में देखो एसएससी ने थोड़ा सा चालाकी किया है। चालाकी क्या है वो मैं बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो हमें दिया है वर्क का वैल्यू वो एक तो इंटीजर में नहीं दिया है, ठीक है, और यहाँ पे अगर हम देखें पचास बटे तीन दिन पहले काम छोड़ दिया है, तो अगर हम यहाँ पे ए का काम निकाल के ऐड करेंगे तो भी हमारी जो वैल्यू है फ्रैक्शन में ही आने वाली है। ठीक है, तो एक अप्रोच तो ये होता है कि जैसे हम अभी तक सवाल करते आ रहे हैं वैसे ही करें कि हम ए से पचास बटे तीन दिन और काम करा लें। ठीक है, ए से पचास बटे तीन दिन और काम करा लें तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा, नाइन्टी प्लस ए की एफिशिएंसी पाँच है तो पचास बटे तीन इंटू पाँच यानी कि ढाई सौ बटे तीन, इतना टोटल वर्क हो गया। और डिवाइड किससे करेंगे, ए और बी दोनों ने साथ में काम किया है यानी कि divide by eight, isn't it so. तो यहाँ पे हमारी कैलकुलेशन थोड़ी सी हमारे लिए मुश्किल हो जाएगी इस तरह से, क्या आप समझ पा रहे हो इस बात को? तो इंस्टेड बजाय कि हम सेम अप्रोच फॉलो करने के, कोई हम लकीर का फ़कीर तो है नहीं, जहाँ पे जिस तरीके से हमारा समय कम लगेगा वहाँ पे उस तरीके से हम उस काम को अप्लाई करेंगे। तो हमें ये पता है कि ए ने काम सोलह सही दो बटे तीन दिन पहले छोड़ दिया है, तो यानी कि आखिरी के सोलह सही दो बटे तीन दिन यानी पचास बटे तीन दिन बी ने काम किया है, इजंट it so. B ने काम किया है और बी इतने दिनों में काम कितना करेगा, पचास बटे तीन इंटू तीन यानी कि फिफ्टी यूनिट्स, पचास यूनिट काम किया है। और क्वेश्चन हमसे पूछ भी तो रहा है कि ए ने कितने दिन तक काम किया है, तो अगर पचास यूनिट काम बी ने बाद में किया है तो यानी कि चालीस यूनिट काम हुआ होगा जो ए और बी ने साथ में किया है, और एफिशिएंसी दोनों की मिला के है आठ यूनिट, तो चालीस बटे आठ यानी कि पाँच दिन लगे होंगे, फाइव डेज लगे होंगे, और पाँच दिन ही ए ने काम किया है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगर बी का पूछता तो पाँच में सोलह से दो बटे तीन हमें ऐड करना पड़ता है, इक्कीस सही दो बटे तीन दिन आंसर आता। क्या ये बात समझ पा रहे हो? ठीक है, तो हमें अपना अप्रोच आसान रखना है हमेशा, क्वेश्चन चाहे जो भी कहे हमें कोशिश यही करनी है कि हमारी जो सबसे आसान अप्रोच होगी हम उस तरह से उस क्वेश्चन को सॉल्व करें। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल हमसे कह रहा है ए, बी और सी एक काम को क्रमशः बीस, चौबीस और तीस दिनों में पूरा करते हैं, पूरा कर सकते हैं। सब एक साथ काम करना शुरू करते हैं, लेकिन चार दिनों के बाद ए काम छोड़ देता है और काम पूरा होने से छह दिन पहले बी काम छोड़ देता है। यहाँ पे एक नई चीज़ ऐड हो गई जो अभी तक हमने क्वेश्चंस में नहीं किया है कि काम शुरू हुआ और कुछ दिनों बाद काम किसी ने छोड़ दिया, खत्म होने से कुछ दिन पहले काम छोड़ दिया, वो तो हम कर चुके हैं, तो वो तो हमें क्लियर है कि हम उसका काम एडअप कर देंगे, ठीक है। लेकिन जब काम शुरू हुआ और कुछ दिन बाद किसी ने काम छोड़ दिया, उसके लिए हम कैसे हैंडल करेंगे, क्योंकि हमें नहीं पता अभी कितने दिन और बाकी हैं, इजंट it so.
तो हमें क्या करना है, देखो हमें हर एक केस में जो अप्रोच हमारे लिए आसान होगी, जो हमें इन्फॉर्मेशन गिवन होगी, उसके हिसाब से तो क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं ना, इजंट इट सो? भाई जो चीज़ हमें पता है, जो पता ही नहीं है उसके बारे में हम क्या करेंगे? हमें यहाँ पे क्या पता है, हमें ये पता है दोनों चीज़ों में, ए के केस में हमको ये बात पता है कि ए चार दिन के बाद में काम को छोड़ देता है, शुरू करता है लेकिन चार दिन बाद छोड़ देता है, और बी के केस में हमें ये पता है कि बी छः दिन पहले काम छोड़ देता है, ठीक है। तो ए अगर चार दिन बाद काम छोड़ता है तो ए ने चार दिन में जो काम किया होगा, हम वो काम अगर घटा दें तो हमें ए से फिर कोई मतलब नहीं रह जाएगा। भाई ए ने चार दिन में कुछ काम किया, कुछ अपना कंट्रीब्यूशन किया, ठीक है, लेकिन उसके बाद में जब चार दिन बाद उसने काम छोड़ दिया तो अब हमें ए से क्या लेना देना है, तो हम ए का चार दिन का काम घटा देंगे अपने टोटल वर्क में से, उसके बाद हमें ए से कोई लेना देना नहीं रह जाएगा। लेकिन बी ने आखिर के छः दिन पहले काम छोड़ा है तो हमें पता है बी का हम छः दिन का काम निकाल सकते हैं, तो हमें वो निकाल के हम एडअप कर देंगे अपने वर्क में, ठीक है। तो नेट जो हमारा वर्क आएगा उसमें से फिर हम बी और सी ने साथ में काम किया है क्योंकि ए को हम पहले ही छोड़ चुके हैं, क्या ये बात समझ पा रहे हो, ए को छोड़ चुके हैं तो फिर बी और सी की एफिशिएंसी से हम डिवाइड कर देंगे। अब इस बात को लिख के समझते हैं, पर क्या आप इस बात को समझ पा रहे हो कि जब कोई शुरुआत से कोई काम कुछ दिन बाद काम छोड़ेगा तो हम उसके काम को घटाएंगे, क्योंकि उसने कुछ दिन ही काम किया है, उसके काम को हटा के उससे हमें आगे कोई लेना देना नहीं रखना है क्योंकि आगे उसने काम किया ही नहीं है। लेकिन जब कोई आखिरी से कुछ दिन पहले काम छोड़ेगा तो हम उससे कहेंगे तुम कुछ और दिन काम कर लो ताकि हमारे लिए कैलकुलेशन आसान हो जाए। ये दोनों बातें समझ में आनी चाहिए। अब हम इस काम को समझते हैं। तो ए, बी और सी बीस दिन, चौबीस दिन और तीस दिन में काम कंप्लीट करते हैं। एलसीएम आ जाएगा हमारा एक सौ बीस, यानी कि वर्क हो गया एक सौ बीस। ए की एफिशिएंसी आ गई छः, ए यानी कि छः काम कर रहा है एक दिन में, बी पाँच काम कर रहा है और सी चार काम कर रहा है, ठीक है। सबने एक साथ काम करना शुरू किया, चार दिन के बाद ए ने काम को छोड़ दिया। वन ट्वेंटी होता अगर सब साथ में काम करते तब तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन चार दिन के बाद ए ने काम को छोड़ दिया है तो हम ए का चार दिन का काम घटा देंगे, ठीक है। ए चार दिन में काम करेगा, चार गुणे छः, हमने ए का काम घटा दिया। जैसे ही हमने ए का काम घटा दिया तो अब जो बचा हुआ काम है ये बी और सी ने साथ में किया होगा, ठीक है। इसके बाद में अब हमें पता है जो बचा हुआ काम है वो बी और सी ने साथ में किया होगा, इजंट इट सो। लेकिन सी ने भी तो छः दिन पहले, अरे बी ने भी तो छः दिन पहले काम छोड़ दिया है, यानी आखिरी के छः दिन तो बी ने भी काम नहीं किया। तो आखिरी के छः दिन भी हम बी से काम करवाएंगे और बी आखिरी के छः दिनों में काम करेगा, सिक्स इंटू फाइव। और जैसे ही हमने ये कर लिया तो अब पूरे के पूरे जितने दिन हैं उतने दिन बी और सी दोनों ने काम किया है। क्या ये बात समझ पा रहे हो? तो हम इस टोटल वर्क में बी और सी की एफिशिएंसी जो कि है five plus four nine units उससे डिवाइड कर देंगे तो हमें टोटल नंबर ऑफ डेज मिल जाएंगे। क्या आप इस बात को समझ पा रहे हो?
ठीक है, ए का हमने घटाया है काम चार दिन का और बी का छः दिन का काम हमने ऐड किया है। क्या आप इस बात को अप्रिशिएट कर पा रहे हो? ठीक है, वर्क हो जाएगा हमारा 120 माइनस चौबीस प्लस तीस यानी 120 प्लस छः एक सौ छब्बीस बटे नौ, नौ एकम नौ, नौ चौको छत्तीस, यानी कि फोर्टीन डेज में हमारा वर्क कंप्लीट हो जाएगा। क्या ये बात समझ पा रहे हो? ठीक है, ओके, आसान सवाल। अगला आसान इन द सेंस कि आसान बना लिया हमने अपने सवाल को। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल कह रहा है ए बी और सी एक काम को चौबीस, छत्तीस और अड़तालीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। ठीक है भाई, ट्वेंटी फोर डेज़ में ए करता है, थर्टी सिक्स डेज़ में बी करता है, फोर्टी एट डेज़ में सी करता है। एलसीएम कितना आ जाएगा? वन फोर्टी फोर, एक सौ चवालीस। ठीक है, तो यानी कि ए की एफिशिएंसी आ गई कितनी? सिक्स, बी की आ गई फोर, सी की आ गई थ्री। ओके, अगर एलसीएम निकालने में किसी को प्रॉब्लम आ रहा हो तो हमेशा ऐसे केस में क्या है, बारह के, आप जान रहे हो बारह के ही मल्टीपल हैं, ये है बारह इंटू ए, बारह इंटू दो दिन में काम कर रहा है, बी बारह इंटू तीन दिन में काम कर रहा है, सी बारह इंटू चार दिन में काम कर रहा है। तो बारह को तो आप साइड में रख लो। अब आपको क्या करना है, दो तीन और चार का एलसीएम निकालना है, दो तीन चार का एलसीएम तो निकाल लोगे ना, बारह आता है तो बारह इंटू बारह वन फोर्टी फोर हो गया। ठीक है, तो हमेशा अपने लिए अपने काम को जब जितना आप सिंप्लीफाई कर लोगे उतना ही आसानी से आप चीज़ों को समझना शुरू कर दोगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये कह रहा है कि चार दिन के बाद में सी ने काम को छोड़ दिया है, तो सी ने क्योंकि चार दिन के बाद में काम छोड़ दिया तो हम क्या करेंगे, सी के तो काम को उड़ा ही देंगे, हटा देंगे। चार दिन में सी काम करेगा चार इंटू तीन, तो वो तो हमने घटा दिया। ठीक है, और ए ने काम छोड़ा है, काम खत्म होने से तीन दिन पहले, तो ए के काम को हमें जोड़ना पड़ेगा। ठीक है, ए ने काम खत्म होने से तीन दिन पहले काम खत्म किया है अपना, मतलब छोड़ के चला गया है, तो ए का तीन दिन का काम हम ऐड करेंगे, ए से तीन दिन और काम कराएंगे, ए तीन दिन में काम करेगा तीन गुणे छः। ठीक है, और हमें पता है क्योंकि सी का हमने काम हटा दिया है तो सी से तो अब कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है, सी से हमें कोई मतलब नहीं इसके बाद, तो ए और बी ने पूरा काम किया है। ये वर्क हो गया कितना गया, एक सौ चवालीस माइनस बारह प्लस अट्ठारह यानी एक सौ चवालीस प्लस छः एक सौ पचास, और ए और बी की एफिशिएंसी मिला के है छः प्लस चार दस, यानी कि टाइम लगेगा वन फिफ्टी डिवाइडेड बाई टेन यानी कि फिफ्टीन डेज। क्या ये बात समझ पा रहे हो? ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं।
अगला क्वेश्चन कह रहा है ए को एक काम पूरा करने में बी से बारह दिन ज़्यादा लगते हैं। ए को एक काम को पूरा करने में बी से बारह दिन ज़्यादा लगते हैं। A takes twelve more days than B to finish a work. A और बी काम को करना शुरू करते हैं और बी काम खत्म होने से चौदह दिन पहले काम को छोड़ देता है। तो यदि ए छाछठ सही दो बटे तीन परसेंट कार्य करता है, यानी कि टू बाई थ्री वर्क करता है अगर ए, तो ए को अकेले काम खत्म करने में कितना समय लगा होगा? क्वेश्चन को पॉज करके खुद से अटेम्प्ट करने की सबसे पहले कोशिश कीजिए। ठीक है, अब देखो यहाँ पे हमें क्या है, ये पता है कि ए कार्य पूरा करने में बी से बारह दिन ज़्यादा लेता है, यानी कि अगर हम मान लें कि बी एक्स दिनों में काम को ख़त्म करता है तो ए को एक्स प्लस ट्वेल्व डेज लगते होंगे, है कि नहीं? ठीक है, अब हुआ क्या, ए और बी ने साथ में काम शुरू तो किया, बी ने कुछ दिनों में काम को छोड़ दिया और ए और भी दिनों तक काम करता रहा, और ये जो डिफरेंस है यही तो हमको गिवन है। भाई बी ने इतने दिन काम किया, ए ने इतने दिन काम किया, और बी ने ए से चौदह दिन कम काम किया है, है कि नहीं? ठीक है, क्या ये बात समझ में आती है? साथ में हमको ये भी पता है कि बी ने काम किया है कितना और ए ने काम किया है कितना। ए ने किया है टू बाई थ्री काम और बी ने काम किया है वन बाई थ्री। एक एक बात को धीरे धीरे समझते जाओगे तो सवाल आसान कर लोगे। ए ने टू बाई थ्री काम किया है, ए एक्स प्लस ट्वेल्व डेज में पूरा काम करता है, तो टू बाई थ्री काम कितने दिनों में करेगा? करेगा two by three into x plus twelve days में। वहीं पे बी ने एक तिहाई काम किया है, तो बी को एक तिहाई काम करने में कितना टाइम लगेगा? एक्स बाई थ्री। और हमें पता है इन दोनों का जो डिफरेंस है, भाई ए को ज़्यादा समय लगा है और बी ने जितने दिन काम किया है बीच का डिफरेंस कितना है, फोर्टीन डेज का, चौदह दिन पहले क्योंकि बी ने काम छोड़ा है, तो ये हमारा बराबर हो जाएगा फोर्टीन के। क्या इस बात को समझ पा रहे हो? ठीक है, अब एक इक्वेशन हमने बना ली, सॉल्व हो जाएगी ये। तो ये हो गया हमारा two x by three plus बारह इंटू दो बटे तीन यानी आठ माइनस एक्स बटे तीन, और ये बराबर है फोर्टीन के। टू एक्स बाई थ्री में से एक्स बाई थ्री घटा दोगे तो ये आ जाएगा x by three plus eight is equal to fourteen, यानी कि एक्स बाई थ्री हमारा चौदह माइनस आठ सिक्स के बराबर हो गया, और यहाँ से एक्स आ गया एटीन डेज, एक्स आ गया एटीन डेज। लेकिन क्वेश्चन क्या हमसे एक्स की वैल्यू पूछ रहा है, क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है ए को अकेले काम पूरा खत्म करने में कितना समय लगेगा। अट्ठारह दिन ये काम बी खत्म कर रहा है अट्ठारह दिनों में, ठीक है, यानी कि ए को समय लगेगा एक्स प्लस ट्वेल्व अट्ठारह प्लस बारह यानी कि थर्टी डेज।
क्या इस बात को समझ पा रहे हो? ठीक है, ऑप्शन डी हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है? अप्रिशिएट कर पा रहे हो इस बात को, समझ पा रहे हो? अच्छा सवाल है, मुश्किल सवाल है, पर हमने कितनी आसानी से इस सवाल को सॉल्व कर लिया। क्या इस बात को समझ पा रहे हो? ठीक है, अब इसी पैटर्न पे एक और क्वेश्चन करते हैं ताकि अपनी समझ को और भी सॉलिड कर लें। अगला सवाल कह रहा है ए को एक काम पूरा करने में बी से दस दिन ज़्यादा लगते हैं और ए और बी इस काम को शुरू करते हैं और बी काम खत्म होने से तेरह दिन पहले काम को छोड़ देता है। यदि ए सिक्सटी परसेंट कार्य पूरा करता है तो बी को अकेले काम खत्म करने में कितना समय लगा होगा? वीडियो को पॉज करके खुद से ज़रूर अटेम्प्ट करना है, उसके बाद में ही सॉल्यूशन देखेंगे। ठीक है, तो ए और बी में कंपैरिजन में कह रहा है कि ए को बी से दस दिन ज़्यादा लग रहे हैं, तो अगर बी एक्स दिनों में काम खत्म कर रहा है तो ए करेगा एक्स प्लस टेन डेज में। ए और बी काम करना शुरू करते हैं और बी काम खत्म होने से तेरह दिन पहले काम छोड़ देता है, यानी कि बी ने काम किया है ए से तेरह दिन काम। ए और बी के जो नंबर ऑफ डेज है उसका डिफरेंस कितना है, थर्टीन डेज का, तेरह दिन काम काम किया बी ने। ए ने काम किया है कितना, सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट यानी कि तीन बटे पाँच, और बी ने काम किया है बचा हुआ यानी चालीस परसेंट यानी कि दो बटे पाँच। तो ए को समय कितना लगा होगा, थ्री बाई फाइव काम किया है, टोटल काम करने में एक्स प्लस टेन डेज लगते हैं, यानी कि three by five into x plus ten ये लगे होंगे ए को। बी को लगे होंगे x into two by five यानी कि टू एक्स बाई फाइव, और दोनों का डिफरेंस है इक्वल टू तेरह। तो ये हमारी बन गई इक्वेशन। क्या समझ पा रहे हो इस बात को? बस अब इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे। अब क्या बचा इस सवाल में, three x by five plus thirty by five यानी कि six minus two x by five is equal to thirteen, thirteen. तो थ्री एक्स बाई फाइव में से टू एक्स बाई फाइव घटा दोगे, x by five plus six is equal to thirteen, x by five is equal to seven, यानी कि एक्स आ जाएगा हमारा equal to thirty five days, पैंतीस दिन। और इस बार क्वेश्चन भी हमसे यही तो पूछ रहा है कि बी को अकेले काम खत्म करने में कितना समय लगेगा, तो आंसर आ जाएगा थर्टी फाइव डेज, काम खत्म। Isn't it so? Option B हमारा आंसर हो जाएगा। क्या ये बात समझ पा रहे हो? ओके ओके ओके। देखो अब ये जो हमने सवाल किया अभी हम इसको और आसान बनाएंगे अपने लिए, ठीक है, मज़ा आ जाएगा आपको। अब जो मैं सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा, तो आप बिल्कुल आपको आनंद आ जाएगा कि कितने आसानी से कुछ कुछ सवालों में अगर हम अपनी अंडरस्टैंडिंग लगा पाएँ तो क्वेश्चन कितना आसान हो जाता है। ठीक है, इसको मैं इरेज करने वाला हूँ, तो अगर आप स्क्रीनशॉट लेने वाले हो तो ले लेना, बाकी अब मैं आपको बिल्कुल बेसिक से ये चीज़ बताने वाला हूँ। देखो क्वेश्चन ये कह रहा है ए को बी से दस दिन ज़्यादा लगते हैं, ठीक है, यानी कि अगर पूरा काम करेंगे तो ए को दस दिन ज़्यादा लगेगा बी से, ये बात तो समझ में आती है। कंप्लीट वर्क में, कंप्लीट वर्क में अगर बी को एक्स दिन लग रहे हैं तो ए को लगेगा x plus ten days, isn't it so? लेकिन मान लो कंप्लीट वर्क की बजाय हम कहें कि 50% वर्क हुआ है, तो 50% वर्क में ए को कितने ज़्यादा दिन लगेंगे, सोच के बताओ। 50% वर्क में ए को कितने ज़्यादा दिन लगेंगे? अगर वर्क 50% होगा यानी कि आधा होगा तो बी करेगा एक्स बाई टू दिनों में और ए करेगा x plus ten by two यानी x by two plus five दिनों में, यानी कि ए को 5 दिन ज़्यादा लगेंगे, इजंट इट सो? अगर 25% वर्क होगा तो ए को कितने दिन ज़्यादा लगेंगे, तब ए को बी करेगा एक्स बाई फोर डेज में और ए करेगा x by four plus ten by four यानी कि 2.5 डेज एक्स्ट्रा लगेंगे, यानी कि एक तरह से 10/4 दिन एक्स्ट्रा लगेंगे। अगर 1/3 वर्क होता तो कंपैरिजन करें हम, तब क्या होगा, तब बी करेगा एक्स बाई थ्री डेज में और ए करेगा x by three plus ten by three days में, इजंट इट सो? यानी कि ten by three days extra लगेंगे। ये बात मैं समझा क्यों रहा हूँ, क्योंकि अब हम इसको इसी को अप्लाई करने वाले हैं। यहाँ पे हमें पता है कि ए ने 60% वर्क किया है और बी ने 40% वर्क किया है, ठीक है। बी ने किया है 40% वर्क और ए ने किया है 60% वर्क, यानी ए ने 40% वर्क तो किया ही किया है, 20% और वर्क किया है। तो ए के वर्क को हम दो पार्ट में तोड़ देते हैं, 40% और 20%, ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर पूरा काम करने में ए को 10 दिन ज्यादा लग रहे हैं तो 40% वर्क करने में ए को कितने दिन ज्यादा लगेंगे? 40% वर्क करने में ए को कितने दिन ज्यादा लगेंगे? 4 दिन ज्यादा लगेंगे, इजंट इट सो? पूरा काम करने में 10 दिन ज्यादा लगना है, 40% वर्क करने में 4 दिन ज्यादा लगेंगे, यानी कि 4 दिन तो ये हो गए। टोटल कितने दिन एक्स्ट्रा ए ने काम किया? 13 डेज, यानी कि बचा हुआ वर्क 9 दिन में ए ने किया होगा, और बचा हुआ वर्क है कितना? 20%। 20% वर्क ए ने 9 दिन में किया होगा, और अगर ए ने 20% वर्क 9 दिन में किया है, 1/5 वर्क 9 दिन में किया है, तो ए पूरा वर्क कितने दिन में करेगा? Nine into five, forty five days में। क्या समझ पा रहे हो इस बात को? क्या समझ पा रहे हो? ए 45 दिनों में काम पूरा कर लेगा। हमने कोई इक्वेशन नहीं बनाई, कोई अननोन नहीं बनाया, बस अपनी समझ से इसको सॉल्व किया। ए 45 दिन में करेगा, क्वेश्चन हमसे बी के लिए पूछ रहा है, कोई बात नहीं, 10 दिन घटा दो इसमें से, 45 माइनस 10, बी 35 दिन में करेगा। क्लियर है? ओके, ठीक है। पिछला वाला क्वेश्चन भी ऐसे ही देखते हैं। पिछला वाला सवाल हमसे क्या कह रहा है कि ए ने 2/3 काम किया है, यानी कि बी ने 1/3 काम किया है, 1/3 काम किया है, ए ने 2/3 काम किया है, तो 1/3 प्लस 1/3, इजंट इट सो? दो पार्ट में तोड़ लो। टोटल वर्क करने में ए को 12 दिन ज्यादा लग रहे हैं बी से, पूरा वर्क करने में ए को 12 दिन ज्यादा लग रहे हैं, तो 1/3 वर्क करने में कितने दिन ज्यादा लगेंगे भाई? 4 दिन ज्यादा लगेंगे। तो ये 4 दिन हो गए, टोटल 14 दिन है, यानी कि बचे हुए 10 दिनों में ए 1/3 वर्क करेगा, इजंट इट सो? और अगर 1/3 वर्क ए कर रहा है 10 दिनों में, तो ए को लगेंगे टोटल दिन टेन इंटू थ्री, यानी कि 30 डेज।
अब क्या इससे भी आसान कोई तरीका हो सकता है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का? हाँ? अगर आपको सेशन मज़ा आया इस मेथड को देख के तो डेफिनेटली कमेंट कीजिएगा, ठीक है? कितना आसान हमने इस सवाल को अपने लिए बना दिया, इससे ज़्यादा आसान तो बनाया ही नहीं जा सकता इस सवाल को, ठीक है? आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं हम। पर इस टाइप को आप समझ गए होगे कि ऐसा क्वेश्चन कभी भी आएगा तो आप सेकंड्स में कर लोगे इसको। अगला सवाल, अगला क्वेश्चन कह रहा है Benny can do a piece of work in 24 days. Benny 24 दिनों में कोई काम कर सकता है। चेतन और डेविड उसी काम को 36 दिनों और 48 दिन में कर सकते हैं। ठीक है भाई, बेनी, चेतन और डेविड 24 दिन में कर सकते हैं, 36 दिन में कर सकते हैं और 48 दिनों में कर सकते हैं। सबने काम करना शुरू किया, लेकिन बेनी क्या करता है, काम को 4 दिन पहले छोड़ देता है, कंप्लीशन से 4 दिन पहले छोड़ देता है, और चेतन कंप्लीशन से 10 दिन पहले छोड़ देता है, जबकि डेविड आखिर तक काम करता है। तो हमें यही बताना है, find the number of days in which the work was completed. आसान सवाल है, इजंट इट सो? ठीक है, तो इस क्वेश्चन में क्या आप कमेंट करके आंसर बताओगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? ये तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, वही सेम सवाल है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है इसमें, कुछ भी नया नहीं सीखना है। ठीक है, तो इसका कमेंट में आप आंसर करना कि क्या आंसर आएगा। आगे देखते हैं। ठीक है, इतना ही सवाल है आज। ओके, बढ़िया है, अच्छी बात है। आई गेस आपको सेशन में मज़ा आया होगा, पसंद आई होंगी चीज़ें। ठीक है, क्योंकि हमने बिल्कुल बेसिक से हर एक चीज़ को समझते हुए और जितना बेसिक तक हो सकता था, जितना क्लोज हो सकता था, उतना हमने हर एक कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश की है। आई बिलीव आपको सेशन में बहुत पस-, पसंद आया होगा सेशन, और बहुत सारी नई चीज़ें आपको सीखने को ज़रूर मिली होंगी, और time and work आज के बाद आपके लिए आसान हो जाएगा, स्पेशली इस टॉपिक को, क्योंकि ये मुश्किल सवाल होते हैं जहाँ पे कि काम छोड़ के लोग चले जाते हैं। एक और छोटा सा टाइप रह गया है कि जब लोग काम को ज्वाइन करते हैं, ठीक है, तो वो वाला टाइप हम अभी थोड़ा नेक्स्ट सेशन में 10 15 20 मिनट में कर लेंगे। क्लियर है? ओके, आज के सेशन में इतना ही रखते हैं। सेशन पसंद आया है तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको क्या पसंद आया, और अगर आप चाहते हो किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाया जाए तो आप उस पर भी कमेंट कर सकते हो। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए, और कहीं पे किसी को हेल्प की ज़रूरत पड़े तो ज़रूर हेल्प करिए, और इस सेशन को अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिए, जहाँ पे भी ग्रुप्स में और चैनल में फैला सकते हैं फैला दीजिएगा।